हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टी यार यूट्यूब चैनल इंगलिश फैमिली 87 सो अपां अपने बी ए समेस्टर फोर्थ दा जेड़ अपना नॉवल सी प्राइड और प्रेजडाइस ओस दी अपां समरी है जेडी तो अनुप पंजाबी दे विचे समझा आ चुके हैं ओस उसी चैनल दी प्लेइलिस्ट दे विचे जाके ओस थे प्राइड एंड प्रेजडाइस नाम दी प्लेइलिस्ट आ जेड़ियो बनी हुई है ओस दे विचे जाके तुसी समरी है जेडी एस नौवल दी पंजाबी दे विचे समझा सक दे हूँ अस्तो इलावा एस नॉबल दे जड़े दो क्रेक्टर स्केच ने ओ भी आपकर चुक या Elzeabeth Bennett दा क्रेक्टर स्केच और फिट्स विलियम डर्सी जड़े जड़े ओस दा क्रेक्टर स्केच भी आपकर चुक या तेहुन देखो अज जदी एस वीडियो दे विच्च अपा करांगे क्रेक्टर स्केच आफ जेन बैनेट बैनेट से जडिया गरल सी उनना तो सब तो जडिया बड़ी लड़की सी बैनेट परवार दी ओसी जेन बैनेट ओस तो छोटी सी ऐल्जावेथ बैनेट तो एस वीडियो दे विच्च अपा जेन बैनेट जेडि ओस दा क्रेक्टर स्केच आएड़ा ओपा देखांगे देखो स्टार्ट कर दिया जेन बैनेट इस दे लीडिंग फीमेल क्रेक्टर ओफ दे नौबल प्राइड एन प्रेजड़ाइस प्राइड प्रेजड़ाइस दे विच्च अपा जेन बैनेट जेडि ओस देख लीड करेक्टर है मतलब मेन करेक्टर ही नौब प्रेजड़ाइस देखांगे अटे सारे इंसीडेंट ने येडि सिच्वेशन ने ओ मतलब एस दे द्वालेकुम देने क्योंकि जेन बैनेट दा बहुत महत पूर्ण रोल है अपने एस नौबल दे विच्च प्राइड एड प्रेजड़ाइस दे विच्च सारियां येडियां बैनेट गर्ल्स ने उनना दे विच्चो सब तों बड़ी है जेन बैनेट शी हैज चार्मिंग ब्यूटी एंड आउटस्टेंडिंग एक्सप्रेशन मतलब बहुत ज्यादा सुन्द रहा हो ते उस दे एक्सप्रेशन ने जेड़े आउटस्टेंडिंग ने मतल लोका नूँ देखन दा नजरिया कह सक देयां देखन दे विच अच्छी है ते बाकी जेड़ी मतलब सेंस दे तौरते भी आपा देखिए उस नूँ बहुत ज्यादा आकल है मतलब लोका नूँ बदिया ज्यादा तंगदे नाल पेश हो जेन बैनेट शी इज अट्रेक्टिव इन हर फिजिकल अपियरेंस फिजिकल दे मतलब फिजिकली भी हो बहुत ज्यादा फिट है बहुत अट्रेक्टिव है and honest in हर बहविर तेड़ उस दी भीक़े वीर है उस दे विच ज्यादा ओनेस्त इमान्दार है हो शी इस रिस्पेक्टर बाइ और दे ग्रेक्टर्स इन दे novel for her gentleness sorry greatness मतलब एस novel दे विच्च सारे ही उस दी respect कर देने by all characters सारे characters उस दी respect कर देने in the novel एस novel दे विच्च for her greatness मतलब बहुत बदिया लड़की आहो एसली सारे ही उस दी प्रसंशा कर देने और उस दी respect भी कर देने बिंगले loves her much because of her beauty and honesty उस दी सुंदरता अते इमांदारी दे कारने डा Mr. Bingley है उसनों बहुत ज़्यादा like कर दे love कर दे Darcy and Mr. Bingley's sisters also recognize her qualities जडे Darcy है जडा अते उस दी यडी Bingley दी sister है ओ भी मतलब Jane Bennett दी qualities ने उनना नू पहचान देने recognize कर देने, पहचान देने toleration is the most important quality of her character जडे toleration है, सहन चीरत है उस दे character दी, एक important quality है उस दे विच्च she is always ready to believe and think the best of others, मतलब दुज्याने बारे हमेशा ओ चंगा ही सोच दिया अते बहुत जाल दी लोग कांते बिश्वास है यडा हो कर दिया she defends those who are misunderstood मतलब उनना नू defend कर दिया, उनना लोग का नू जेडे दूसरे हैं दुआरा गल्त समझे यांदे ने misunderstood, मतलब जिनना नू गल्त समझे यांदे ओहो help कर दिया, उनना लोग का दिया उनना ये पावनावाने समझे दिया जेडी when everyone criticizes Darcy ये देख़ए के example भी दिती है के जो दो सारे ही criticize कर दे सी Darcy नू मतलब सारे उस दी अलोचना कर दे सी she alone ओ कली ही सी has a word to say in his favor ता Darcy दे फेवर दे विच्च सिर्फ कली Jane Bennett ही ये बोली सी by nature Jane is opposite to her sister Elizabeth nature दे विच की है जेडी Jane है अपनी sister Elizabeth दे बिलकुल उल्ट है because she never has any prejudice against anyone क्योंकि ओस दे दिल्डे विच किसे दे प्रती भी प्रेज़ेडाइस पेदपाव एड़ा हो नहीं हैगा Elizabeth has Elizabeth has प्रेज़ेडाइस अगेंस्ट अदर जेडी Elizabeth है ओ दूज्जाने प्रती पेदपाव रख दी है but Jane is not suspicious about others पर जेडी Jane है ओ दूसरे दे प्रती शक्की सवादी नहीं हैगी Jane is too gentle बहुत जादा gentle है because she can't speak any harsh word to anyone क्योंकि किसे नूँ भी हो ठोरता दे नाल नहीं बोल सकदी she knows that ओ जान दी है she knows that Miss Bingley hates her ओ जान दी है कि येडी Miss Bingley है ओ उसनों नफर्त कर दी है but she tries to make her friend पर फेर भी हो Miss Bingley दे नाल मतलों दोस्ती करन दे ली ट्राई है येडी हो कर दी रहनी है हाला कि उसनों पता है कि Miss Bingley है जेडी उसनों नफर्त कर दी है जे कर एक बार ओसना देल है जित्तिया जावे by संबन मतलों के जे कोई एक बार ओसना देल है जित्तिया जान दा है Mr. Bingley wants her hurt Mr. Bingley येडा ओसना देल जित्तिया दा है She keeps her love hidden from the world ओ हो मतलों दुनिया दे कोड़ों अपना येडा प्यार है Darcy thinks that she is not loyal to Bingley एसे लिए Darcy येडा ओसोच दा है के हो Bingley दे प्रती loyal नहीं है So he feels that Bingley should not marry with Jane एसलिए Bingley येडा ओसोच दा है के Sorry Darcy येडा ओसोच दा है के Bingley नूँ ओस देनाड ब्यार नहीं मतलब करावना चाहिंदा The broken romance is a great challenge For Jane कहने दा मतलब की है broken romance मतलब जदों जड़ा बिंगले है ओसो लंदन चले जान देने एक बार मतलब ओस टाइम एडा दूर हो जन दा है Mr. Bingley Jane तो ओस वक्त की है The broken romance is a great challenge For us दे लिक बड़दा challenge होंदा है But she does not mind and suffering in silence पर हो कोई माइन नहीं कर दी ते चुप चाप एडा दुख है ओस तो जदाईदा ओहो सेंदी रेंदी है Jane is completely obedient जड़ी Jane है बहुत ज़्यादा आग्या कारी है obedient humble निमर्त है मतलब ओस दे विच्च and generous अते द्यालू है that anyone can win her easily अते हर कोई उसनों असानी दना जित सक्त है she has no any individuality मतलब आपने अपनों अपनी शक्षियत है जड़ी हो ज़्यादा नहीं समझ दी she likes to remain in the background मतलब हमेशा पिछे ही रहना चाओं दी हो ज़्यादा मतलब अपनी वावा है जड़ी ओ नहीं करबोना चाओं दी goodness is a reward for her जड़ी goodness है she is united in happy marriage with a gentleman who is as good as she herself is मतलब ओहो united मतलब एकठा हुन दी हावाद दे विचे उस दी marriage हुन दी है in happy marriage दे विचे बंदजन दिया हो किस दे नार with a gentleman ओस इंसान दे नार who is as good as she herself is मतलब ओस इंसान दे नार जो इंसान ओसे जिनना बदिया कि जिननी बदिया ओ हुआ है ओनना ही बदिया ओ इंसान है मतलब के बिंगले दिगल हो रही है so AC का अपना character sketch of Jane Bennett I hope के तो अनूं असान लग गया होएगा जे कर वीडियो चंगी लगी है ता वीडियो नूं लाइक कते शेयर जरूर करो और जे कर तुसी चैनल उपर नवे हो ता चैनल नूं सब्सक्राइब करना बिलकुल नहीं पूलना so मिल दे हैं अगली वीडियो लेके उनों तक देव इजाजत thank you so much